योगिता दीदी professor in electronics and communication engineering at Atmiya University. इस पद पर दीदी ने लगभग सत्रह साल तक कार्य किया हुआ है। लेकिन दीदी अभी यूएचवी के साथ में जुड़ी है, उसी के साथ में दीदी फ़ार्मिंग में काफ़ी इंटरेस्ट ले रही है और फ़ार्मिंग काफ़ी एक्सपेरिमेंट्स भी कर रही है। उसी तरह से दीदी यूएचवी के साथ में जुड़ते हुए स्टूडेंट्स के लिए उसके सेशंस भी कंडक्ट करती है। तो दीदी को मैं आमंत्रित करता हूँ। दीदी ओवर टू you.
नमस्ते भैया।
नमस्ते।
हाँ नमस्ते सभी को। मैं योगिता राजकोट गुजरात से हूँ। 2015 में मैंने अपना फर्स्ट वर्कशॉप किया था, जब हमारे कॉलेज में ही हुआ था। तब मैं कॉलेज में काम करती थी, इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन डिपार्टमेंट में। पिछले चार साल से मैं पहले चार साल पहले मैंने जॉब छोड़ दिया और अब मैं खेती करती हूँ, घर का होता है वो, और यूएचवी के क्लासेस जहाँ कहीं होते हैं कॉलेज में या बाहर कहीं शेयर करने का होता है तो उसको मैं करती हूँ। अभी ऐसा काम है मेरा। जब 2015 में फर्स्ट टाइम हमारे कॉलेज में वर्कशॉप हुआ था, उसके बाद कंटिन्यूअसली वहां पर बहुत सारे वर्कशॉप हुए थे, तो उसको सबको मैंने अटेंड किया था। पर फर्स्ट टाइम जब किया तो मेरा ध्यान संबंध पर ही ज्यादा गया था। अब धीरे धीरे वो संबंध, व्यवस्था और सह अस्तित्व, ये तीनों की तरफ मेरा ध्यान जाने लगा है। छह सात साल, आठ साल हो गए मैं इसको समझने की कोशिश कर रही हूँ। जब फर्स्ट टाइम वर्कशॉप किया था तब मेरा कोई ऐसा इंटेंस क्वेश्चन नहीं था कि मैं क्या हूँ या ईश्वर क्या है या संसार क्या है या ऐसा कुछ, पर ऐसा कुछ कुछ होता रहता था, कुछ कुछ ऐसा लगता था कि हाँ ऐसा कुछ होता है, बट इतना इंटेंस नहीं था। पर ऐसा मुझे जरूर लगता था कि मैं जैसा जी रही हूँ वो ठीक नहीं है, पढ़ो कमाओ खाओ बस और चले जाओ, तो ऐसा मुझे ठीक नहीं लगता था। तो मुझे ऐसा लगता था कि लाइफ का कोई पर्पस तो होगा ही, खाली बस पढ़ लिख कर कमा खाकर हम लोग चले गए तो फिर इस लाइफ का क्या पर्पस। तो उसको ढूंढने के लिए मैं कुछ कुछ करती रहती थी। पहले मैं कुछ मोटिवेशनल बुक्स पढ़ती थी, फिर मैं बीच में ओशो को भी पढ़ती थी, सदगुरु को पढ़ती थी, और इसी बीच ये यूएचवी का कंटेंट मुझे मिला, तो तब से मैं इसको एक्सप्लोर करने की कोशिश कर रही हूँ। लाइफ के बारे में मेरा एक बहुत सिंपल सा चित्रण था कि सब सब लोग मतलब मिलजुल कर रहे, प्यार से रहे, लड़ाई झगड़ा नहीं हो। और संबंध के मामले में मैं थोड़ी ज्यादा वो थी, क्योंकि मेरे सारे सुख दुख की जगह थी वो संबंध थी। सुविधा को लेकर मुझे ज्यादा अट्रैक्शन भी नहीं था और उससे मेरा सुख दुख बहुत जुड़ा भी नहीं था। तो संबंध मेरे लिए जीने का कोर पॉइंट था और उसकी समझ है वो मेरी यूएचवी में से कनेक्ट होने के बाद उसमें बहुत क्लैरिटी हुई है। अब इसमें पॉइंट्स के हिसाब से देखो तो फर्स्ट पॉइंट है मानव को लेकर। तो मानव को लेकर इतने समय से मैं जो समझ रही हूँ उसमें मेरी क्या स्पष्टताएं बनी है, तो इस बार मैं ये फोर्थ टाइम शेयरिंग कर रही हूँ। मॉर्निंग सेशन से मैं दो साल से जुड़ी हूँ। इस बार वाले बैच को मैंने रेगुलरली अटेंड नहीं किया, बीच में थोड़ी स्थितियां ऐसी थी तो मैं इसको इस वाले बैच को अटेंड नहीं कर पाई हूँ, पर फिर भी मैं शेयर करना चाहती थी क्योंकि मैं देख पा रही हूँ कि मेरी पहली जो शेयरिंग थी फर्स्ट फर्स्ट सेकेंड और थर्ड, उन तीनों शेयरिंग में शिफ्ट था और हर बार ये शिफ्ट होता जा रहा है। बहुत माइनर माइनर शिफ्ट है, पर वो शिफ्ट हो रहा है ऐसा मैं देख पा रही हूँ। तो मानव के बारे में मेरी क्या समझ बनी है? तो जब फर्स्ट टाइम इस वर्कशॉप को किया तो ये पता चला कि मानव मैं और शरीर का सह अस्तित्व है, पर मैं क्या हूँ, शरीर क्या है, सह अस्तित्व क्या है, ये सब मुझे पता नहीं था। धीरे धीरे समझने के क्रम में मैं और शरीर के बारे में मेरे पास इंफॉर्मेशन गैदर होती गई। इससे पहले भी जब ये यूएचवी नहीं किया था तब भी वो घर परिवार समाज से कुछ ना कुछ सुनने में आता था कि शरीर होता है, आत्मा होती है, शरीर मर जाता है, आत्मा नहीं मरती, वो अजर अमर होती है। बट जो बोलते थे उसका और जो हम लोग घर परिवार समाज में जो जीना हो रहा था, उन दोनों में मुझे कोई कनेक्शन नहीं दिखता था। तो मुझे बहुत कंफ्यूजन का स्टेट बना रहता था कि शरीर और आत्मा अलग अलग है तो फिर हम ऐसा कैसे जी रहे हैं। तो ये वाला क्वेश्चन बना रहता था, पर उसको कभी ढूँढने का कोशिश किया है ऐसा मैंने नहीं किया था। तो जब ये यूएचवी करने लगी तो पहले ये इंफॉर्मेशन आया कि मैं और शरीर अलग अलग है। फिर उसको समझते समझते एक पॉइंट पर लॉजिकली मैं ऐसा कन्विंस हुई कि हाँ ऐसा है तो सही। फिर उसको एक्सप्लोर और इन्वेस्टिगेशन करने का काम हुआ। तो जैसे हम स्टेप बाय स्टेप देखें तो फर्स्ट स्टेप में इंफॉर्मेशन आया, फिर उसको लॉजिकल एक्सेप्टेंस हुआ, उसके बाद उसको एक्सप्लोर कैसे करूं, उसको इन्वेस्टिगेट करूं कैसे करूं, उसको अपने में कैसे देखूं, तो उसको करने का मुझे कोई तरीका नहीं मिल रहा था कि कैसे मैं इसको समझूं। पर जब ये मॉर्निंग सेशन में एक्सरसाइज वन और टू को किया कि स्वयं के द्वारा स्वयं को देखना और स्वयं के द्वारा शरीर को देखना, तो उस एक्सरसाइज को करने से मेरा ये जो प्रोसेस है वो इनिशिएट हुआ कि कैसे मैं इन दोनों को अलग-अलग देखने की एक्सरसाइज कर सकती हूँ। तो मैं उसको कैसे अभ्यास करती थी, जैसे कुमार भैया बताते हैं कि शरीर की एक्टिविटीज क्या है पूरे दिन उसको ऑब्जर्व करो, मैं की एक्टिविटीज क्या है उसको ऑब्जर्व करो, तो उसको मैं देखने की कोशिश करने लगी थी। धीरे धीरे ये भी समझ में आने लगा कि सारे निर्णय मैं लेती हूँ और शरीर को मैं साधन की तरह यूज करती हूँ, पर इसका मुझे अभी ग्लिम्स दिखता है, बट ऑथेंटिकली शरीर और मैं अलग अलग हूँ ऐसा मैं नहीं देख पाती। पर सिंस ये ऑब्जर्वेशन पूरे दिन बना रहता है तो ये स्वीकृति मेरी धीरे धीरे गहरी होती जा रही है कि मैं और शरीर अलग अलग तो हैं, भले मुझे ऑथेंटिकली वो अलग है ऐसा दिखता दिखा नहीं है, पर इन दोनों की एक्टिविटीज अलग है, निर्णय मैं लेती हूँ, इसको मैं क्लियरली देख पाती हूँ। तो अब इसको जीने में अभ्यास कैसे करें, तो उसको अभ्यास करने के लिए मैं अभी क्या कर रही हूँ, तो एवरी टाइम जब मैं निर्णय लेती हूँ डे टू डे एक्टिविटीज में, मैं जो कुछ भी काम करती हूँ तो उसको मैं चेक करने की कोशिश करती हूँ कि मेरे निर्णय का आधार क्या है। क्या मेरा निर्णय चैतन्य के अमरत्व और शरीर के नश्वरत्व को ध्यान में लेकर लिया है या सिर्फ शरीर मानकर लिया है।
तो हर बार मैं जो कुछ भी कार्य व्यवहार करती हूँ, मेरे निर्णय का आधार शरीर है या मैं है, ऐसा मैं देखने की कोशिश करती हूँ। जैसे एज फॉर एग्जाम्पल, जैसे अभी मैं खेती कर रही हूँ, यूएचवी को समझने का काम भी कर रही हूँ, उसको समझाने का काम भी कर रही हूँ, कॉलेज भी जा रही हूँ, घर का भी काम कर रही हूँ। तो जैसे मैं खेती करती हूँ तो खेती से जो उत्पादन आ रहा है उससे मेरे शरीर का पोषण हो रहा है या मेरे मैं का पोषण हो रहा है। मैं जो श्रम कर रही हूँ उससे शरीर का स्वास्थ्य इंश्योर हो रहा है या मैं का स्वास्थ्य, मैं का समझ बढ़ रहा है। मैं ये मॉर्निंग सेशन अटेंड कर रही हूँ तो उससे मेरी संवेदनाएं पूरी हो रही है या मैं की समझ बढ़ रही है। मैं भी यूएचवी का एक टीचर्स मैनुअल है, उसको इंग्लिश का को गुजराती में ट्रांसलेट करने का काम कर रही हूँ, तो वो भी मैं क्यों कर रही हूँ। तो हर बार मैं जो कुछ भी काम करती हूँ उसमें ये क्यों पूछ वाला क्वेश्चन है उसको मैं लगा देती हूँ। तो कई बार रह भी जाता है पर ज्यादातर टाइम मैं कर पाती हूँ। तो ऐसे मैं पूरे दिन अपने निर्णय के आधार को चेक करने की कोशिश करती हूँ और इसी कोशिश से धीरे धीरे ऐसा बनता जा रहा है कि शरीर और मैं अलग अलग है और उसकी स्वीकृति है वो गहरी होती जा रही है। अब पॉइंट बी, प्रकृति। जब मैं पहले वर्कशॉप करती थी तो मेरा ध्यान सिर्फ संबंधों पे जाता था, पर पिछले एक आध साल से अब ये सारा चीज है ना मुझे कनेक्टेड लगता है। मानव, प्रकृति, अस्तित्व, ये सब मुझे एक ही लगता है। इंफॉर्मेशन के रूप में मुझे पता था कि सब ये अस्तित्व का इंटीग्रल पार्ट ही है कि मानव है, मानवेतर प्रकृति है, शून्य है, यह सब मिला के अस्तित्व है। बट ये सारा विचार में था, इंफॉर्मेशन था। उसको एक्सप्लोर करने का जो तरीका है वो भी मुझे नहीं समझ में आता था और उसको एक्सप्लोर कैसे करूं वो भी मैं नहीं कर पाती थी। पर अब धीरे धीरे ये सब चीजें कनेक्टेड हैं और उसको मैं एक साथ में देख पाती हूँ। एक ही घटना में मैं सारी चीजों को देखने की कोशिश कर रही हूँ और मैं कई बार देख पाती हूँ, कई बार नहीं देख पाती हूँ। तो जैसे कि प्रकृति को बोले तो प्रकृति में मानव भी है और मानवेतर प्रकृति भी है, दोनों को मिला के प्रकृति बोल रहे हैं। तो जैसे अभी मैं खेती कर रही हूँ तो प्रकृति के साथ कार्य कर रही हूँ, तो मेरा ध्यान संबंध और व्यवस्था दोनों पर जाता है कि जैसे कि इंफॉर्मेशन है कि प्रकृति में व्यवस्था बनी हुई है, एक अवस्था का दूसरी अवस्था के साथ संबंध बनाई हुआ है। जैसे एक बीज को है उसको मिट्टी में लगाते हैं तो उसमें हवा, पानी, ताप, दाब, मिट्टी की फर्टिलिटी, उन सब के योगफल में वो जर्मिनेट होता है। तो ये सब एक दूसरे के साथ संबंध को पहचानते हैं, निर्वाह करते हैं, भागीदारी करते हैं, व्यवस्था बनी हुई है, हम उसको नहीं बना रहे, ये सब पता चलता है। बट ये सारा इंफॉर्मेशन है। तो अब इसको मैं चिंतन की जगह पर, भाव की जगह पर कैसे अभ्यास करूं, उस पर मैं काम करने की कोशिश कर रही थी। तो अगेन उसमें मुझे एक्सरसाइज वन और टू से हेल्प मिली कि जैसे जब हम यूएचवी के कंटेंट को एक्सप्लोर करते हैं तो उसमें तीन कीवर्ड्स है, संबंध, व्यवस्था और सह अस्तित्व। तो इसको मैं अपनी डे टू डे एक्टिविटीज में कैसे करूं, तो उसको अभ्यास करने के लिए एक्सरसाइज वन का जो स्टेप वन है उसको मैं बहुत इंटेंसली करने की कोशिश कर रही हूँ कि जैसे अपनी कल्पनाशीलता को देखे और स्पेसिफिकली उसमें अपने भाव को देखना है। तो भाव को कहाँ देखूं मैं? तो जहां जहां मैं संबंध का निर्वाह कर रही हूँ वहां वहां मुझे भाव को देखना है। तो संबंध का निर्वाह मैं कहाँ कर रही हूँ? तो मैं अपने शरीर के साथ भी संबंध का निर्वाह कर रही हूँ, मैं दूसरे मानव के साथ भी संबंध का निर्वाह कर रही हूँ और मानवेतर प्रकृति, शेष प्रकृति के साथ भी संबंध का निर्वाह कर रही हूँ। तो फिर उसको मैं और प्रिसाइज करके देखने की कोशिश करती हूँ कि जैसे शरीर के साथ मैं संबंध का निर्वाह कर रही हूँ तो उस समय मेरा भाव क्या है? मैं शरीर से काम ले रही हूँ, मैं शरीर को आराम दे रही हूँ, मैं शरीर के लिए खाना ले रही हूँ। तो ऐसी एक्टिविटीज हम रोज करते ही हैं। तो इस ये सारी एक्टिविटीज करते समय मेरा भाव क्या रहता है? शरीर के प्रति पोषण का, संरक्षण का, सदुपयोग का, संयम का भाव रहता है या शरीर के प्रति शरीर से भोगना है उसका भाव रहता है, संवेदना से सुखी होना है उसका भाव रहता है। तो जब मैं ये भाव को देखती हूँ तो तुरंत मुझे ध्यान आ जाता है कि अच्छा मैं किसके लिए कर रही हूँ। ऐसे ही दूसरे मानव के साथ निर्वाह करते समय मेरा भाव क्या है उसको भी मैं देखने की कोशिश करती हूँ। पहले जब मैं करती थी तो मैं इंटेंशन और कॉम्पिटेंस को लेकर मैं काम करती थी कि मेरा भी इंटेंशन सही है, दूसरे का भी सही है, कॉम्पिटेंस मेरा भी कम है, उसका भी कम है। अब वहां से शिफ्ट होकर मैं भाव की जगह पर आई। तो पहले जब मैं इंटेंशन कॉम्पिटेंस करती थी ना, तब मैं विचार के स्तर पर उसको ज्यादा करती थी, ऐसा मुझे लगता है। अब मैं उसको ऐसा इवेल्युएट कर पाती हूँ। तब जब करती थी तब मुझे नहीं पता चलता था कि मैं उसको विचार के स्तर पर ही अपने अंदर सेटल कर रही हूँ। अब मुझे दिखता है कि तब मैं विचार के स्तर पर सेटल कर रही थी, अब मेरा शिफ्टिंग थोड़ा सा भाव की तरफ हुआ है। तो जब दूसरे मानव के साथ मैं संबंध का निर्वाह करती हूँ तो मेरे अंदर क्या भाव होता है? संबंध का भाव आता है या विरोध का भाव आता है? स्नेह का भाव आता है या एंगर का, इरिटेशन, ईर्ष्या, प्रतिशोध, हिंसा, हिंसा का भाव आता है? कोऑपरेशन का भाव आता है या कंपटीशन का भाव आता है? जिम्मेदारी या भागीदारी का भाव आता है या उससे भागने का भाव आता है? मैं दूसरे से भाव पाना चाहती हूँ इसीलिए मैं काम कर रही हूँ या अपने में सही भाव को सुनिश्चित करना चाहती हूँ इसलिए मैं ये काम कर रही हूँ। तो ऐसे सारे चेक मैंने अपने अंदर लगा रखे हैं, उसको देखकर मैं मतलब फिर मुझे मैं अपनी स्थिति का आकलन करने की कोशिश करती हूँ। इसी तरह मानवेतर प्रकृति के साथ निर्वाह करते समय मेरा भाव क्या है? प्रकृति के प्रति मेरा सदुपयोग का भाव है, संरक्षण, संवर्धन, पूरकता का भाव है, या प्रकृति मेरे लिए भोग की वस्तु है, मैं प्रकृति को भोग के लिए, अपनी संवेदनाओं को पूरा करने के लिए यूज करती हूँ। तो तीनों जगह पर मैं अपने भाव को देखने की कोशिश करती हूँ। जब भी कोई एक्टिविटी करती हूँ तो पहले मेरा ध्यान इस भाव पर चला जाता है, कभी-कभी नहीं जाता। जब बहुत सारी एक्टिविटी साथ में होती है तब मैं मेरा ध्यान हट जाता है, तब मैं ऑब्जर्वेशन नहीं कर पाती, अपनी कल्पनाशीलता को नहीं देख पाती हूँ।
तो जब भी मेरा भाव पर ध्यान जाता है तो मेरा निर्णय का टाइप बदल जाता है। जैसे अगर कोई गलत भाव आ, आया है और वो मुझे दिख जाता है तो मेरा निर्णय चेंज हो जाता है। जैसे कि शरीर के पोषण संरक्षण का भाव है तो मेरी आवश्यकताएं एक प्रकार की है। अगर मुझे भोग करना है तो मेरी आवश्यकताएं अनलिमिटेड है। फिर पोषण संरक्षण के भाव के साथ मुझे आवश्यकताओं को पूरा करना है तो उसके उपार्जन का कार्य तरीका क्या होगा, उसका कार्यक्रम क्या होगा, उसके लिए कितना समय लगाना, ये सब तय हो जाता है। पर अगर मुझे भोग करना है तो मेरी आवश्यकताएं अनलिमिटेड है, फिर उसको उपार्जन करने का तरीका भी ऐसा ही होगा, क्योंकि अनलिमिटेड आवश्यकता को पूरा करना है तो मेरे को अनलिमिटेड इनकम चाहिए, तो फिर मैं सही तरीके से कमा भी नहीं सकती, उसका कार्यक्रम भी चेंज होता है, फिर मेरा सारा टाइम फिर उसमें लगता है। तो इस तरीके से मैं अपने अंदर ये अभ्यास करने की कोशिश कर रही हूँ। इसी तरह दूसरों से भाव पाना है तो मेरा कार्यक्रम एक तरह का रहता है, स्वयं में भाव सुनिश्चित करना है तो मुझे श्योर रहता है कि मुझे समझने का काम ज्यादा इंटेंस होकर करना है। तो ये जो भाव देखने की प्रक्रिया है ना, ये मुझे अपने अंदर अपग्रेड होने, अपनी एक्टिविटीज को अपग्रेड करने में बहुत हेल्प कर रही है। उसका एक छोटा सा घटना शेयर करती हूँ। अभी चार पांच दिन पहले की घटना है। हमारे यहाँ बहुत तेज बारिश हुई थी, राजकोट में नहीं, जूनागढ़ में, यहाँ से सौ किलोमीटर दूर है। मेरे पेरेंट्स वहां पर रहते हैं और वहां पर दो तीन घंटे में पंद्रह बीस इंच बारिश हो गई और बाढ़ की स्थिति आ गई। तो मुझे न्यूज से पता चला कि वहां पर बारिश बहुत तेज हो रही है, तो मैंने अपनी मम्मी को फोन किया, तो उन्होंने फोन उठाया और उन्होंने बोला कि घर में पानी घुसने वाला है और अभी हम लोग सामान शिफ्ट कर रहे हैं, और तुरंत उन्होंने फोन रख दिया। तो इतनी ही बात हुई, सिर्फ दो सेकंड या पांच सेकंड, तो मेरे अंदर चिंता हुई। उस समय मेरा भाव क्या था, तो मेरे बहुत चिंता हुई, मुझे, मैं अंदर से प्रे करने लगी कि हे भगवान ये बारिश रुक जाए, घर में पानी घुस जाएगा तो ये लोग क्या करेंगे, कैसे साफ करेंगे, दोनों बीमार है, ऐसा सब चलने लगा। पर जैसे ही ये भाव आया उसके तुरंत बाद नेक्स्ट सेकंड में ही मेरा ध्यान गया कि लास्ट पंद्रह दिन से हिमाचल में, उत्तरांचल में, दिल्ली में सब जगह बाढ़ की स्थिति है, सब जगह घर में पानी घुस रहा है, गाड़ियां बह रही हैं, लैंडस्लाइडिंग हो रहा है, ब्रिज टूट रहे हैं और लोग बहुत परेशान हो रहे हैं। ये सारे वीडियोस मैंने मोबाइल में देखे थे, बट तब संवेदनशीलता वाला भाव आया, पर वो जो अपनापन का भाव है, संबंध का भाव है, उसको मैं देख ही नहीं पाई थी, वो आया ही नहीं मेरे अंदर। वो चिंता जो पेरेंट्स का सुन के हुई थी वो वाली चिंता हुई नहीं। तो हम जो अखंडता बोलते हैं, हम सर्वशुभ बोलते हैं, तो ये सारा विचार में मेरे चलता है, पर जब भाव रूप में देखे तो मेरा भाव इतना एक्सटेंड हुआ ही नहीं है। तो जब हम एक्सरसाइज वन में ये क्वेश्चन पूछते हैं ना कि हमको कौन सा भाव सहज स्वीकार है, तो विचार के लेवल पर तो ये मैं पूरी तरीके से कन्विंस हूँ कि संबंध का भाव, व्यवस्था का भाव, सहअस्तित्व का भाव ही स्वीकार है। बट जीते समय मेरा भाव क्या है वो तभी दिखता है जब मैं ट्वेंटी फोर क्रॉस सेवन अपने भाव के प्रति अवेयर होती हूँ। तो सर्वशुभ का भाव, अखंडता की का भाव, उसकी हम बात करते हैं, बट वो मेरे अंदर अभी विचार के लेवल पर चलता है।
अभी वो भाव के लेवल पर मैं उसको देख ही नहीं पाती हूँ। वसुदेव कुटुंबकम की हम बात करते हैं, मैं उसको बोलती भी हूँ, मैं उसको सुनती भी हूँ, पर मेरे अंदर वो एस्टेब्लिश हुआ है ऐसा अभी मैं नहीं देख पाती हूँ। तो जीते समय ये अपना पराया वाला भेद है उसको दिख, वो मेरे को दिखता है। बट अब फिर भी मुझे एक शिफ्ट दिखने लगा है कि पहले संबंध का भाव मुझे सिर्फ गिने चुने लोगों के साथ ही आता था, जो मेरे क्लोज प्रॉक्सिमिटी में है या थोड़ा मेरे एक्सटेंडेड फैमिली है, मेरे कलीग्स है, मेरे फ्रेंड्स है, और उसमें भी संबंध कम और विरोध ज्यादा दिखता था। बट अपने अंदर अब इस शिफ्ट को मैं देख पा रही हूँ कि जिनको अपना माना था, जिनके प्रति शिकायतें थी, वो कम हुई है, उनके प्रति स्वीकृति बनी है, दूसरों का भी विचार आने लगा है, धीरे धीरे उसमें भाव आएगा। अगर इस प्रोसेस को और ज्यादा इंटेंसिवली करूंगी तो ये भाव भी आएगा, ये समझ में आता है और ये विश्वास भी होता है कि हाँ ये भाव आएगा। तो इस तरीके से ये जो भाव को देखने का मेरा एक्सरसाइज है, ये मुझे काफी हेल्प कर रहा है। तो ये जो मैं शेयर किया उसमें एक्सरसाइज वन और टू का पूरा स्टेप वन टू सेवन दोनों एक्सरसाइज का सेवन सेवन स्टेप्स है वो इंक्लूडेड ही है। इसको अब मैं अलग अलग करके नहीं देख रही। पहले जब मैं शेयरिंग करती थी तो मैं सारे स्टेप को एक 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 करके अलग देखती थी, अब ये सारा इंटीग्रेट हो गया है, सब मुझे एक साथ में ध्यान जाता है। ऐसे ही जब व्यवस्था को, पहले मैं संबंध के प्रति ज्यादा वो थी, अब थोड़ा थोड़ा मेरा ध्यान व्यवस्था की ओर जा रहा है। तो व्यवस्था का भाव क्या है उसके बारे में इंफॉर्मेशन सारा है मेरे पास, वो मेरी मेमोरी में है, मैं अगर बोलना चाहूँ तो आधा घंटा बोल सकती हूँ, पर वो विचार में है, वो चिंतन की जगह पर अभी व्यवस्था का भाव आया है कि नहीं उसको मैं अभी ठीक से इवेल्युएट नहीं कर पा रही हूँ अपने लिए। तो उसको मैं कैसे देखने की कोशिश करती हूँ कि जैसे व्यवस्था का भाव को भी देखूं तो मैं उसको तीन जगह देखती हूँ कि शरीर में व्यवस्था का स्वरूप क्या है, मैं सेल्फ में व्यवस्था का स्वरूप क्या है, और शेष प्रकृति में मान, व्यवस्था का स्वरूप क्या है। तो जैसे कि शरीर में व्यवस्था का स्वरूप क्या है उसको जब मैं देखने जाती हूँ तो मुझे इतना पता चलता है कि शरीर अपने आप में व्यवस्थित है। अगर मेरा भाव संयम का है तो शरीर की व्यवस्था है वो बनी रहती है, अगर संयम का भाव टूटता है तो शरीर की व्यवस्था बिगड़ती है। तो ये ऐसा जब देखने लगी तो इतना धीरे धीरे श्योर होता जाता है कि शरीर अपने आप में एक व्यवस्था है। ऐसे ही सेल्फ में व्यवस्था का स्वरूप क्या है, तो ब्लॉक बी वन की एक्टिविटीज को एक्टिवेट करना है, बट ये अभी इंफॉर्मेशन है, उसको करने का प्रोसेस है वो अभी धीरे धीरे शुरू हो रहा है मेरे अंदर। फिर शेष प्रकृति में भी व्यवस्था का स्वरूप क्या है, क्योंकि सिंस मैं नेचर के साथ काम करती हूँ तो उसमें व्यवस्था का स्वरूप वो पूरकता वाला पार्ट है, कैसे ये हवा, मिट्टी, पानी, पेड़ पौधे, पशु पक्षी, ये सब एग्रीकल्चर से जुड़ा हुआ, सब एक दूसरे के पूरक है, उपयोगी है। तो ये मेरा ध्यान अभी काफी बारीकी से जाता है क्योंकि उधर अभी मैं काम कर रही हूँ। तो तो इस तरीके से मैं व्यवस्था को भी देखने की कोशिश कर रही हूँ। और सह अस्तित्व कि जैसे प्रकृति और शून्य का सह अस्तित्व है, तो शून्य के बारे में अभी मेरा बिल्कुल ध्यान नहीं जाता। ये सिर्फ इतना समझ में आता है कि दो इकाइयों के बीच दूरी के रूप में मुझे शून्य समझ में आता है, और ये आ, दो इकाइयों के बीच जो परस्पर प्रभाव है उसके रूप में मुझे पता चलता है। ये संबंध का आधार है, ये लॉजिकली एक्सेप्ट हो रहा है, पर उसको कैसे एक्सप्लोर करूं ये मुझे नहीं समझ में आ रहा है। और मेरी डे टू डे एक्टिविटीज में शून्य को मैं अभी अपने विचार में भी नहीं ला पा रही हूँ, तो शून्य अभी मुझे थोड़ा दूर की जगह दिखती है, पर मुझे लगता है यही प्रोसेस को धीरे धीरे करते करते वहां पर भी अ, अनुमान बन पाएगा, ऐसा मुझे लगता है। इसलिए ये जो प्रोसेस है उसके प्रति मेरा विश्वास बढ़ता जा रहा है। तो इस तरीके से ये मानव प्रकृति अस्तित्व पर मेरा ध्यान थोड़ा थोड़ा जा रहा है। और आचरण को बोलूं तो ये भाव को में जितना परिमार्जन हो रहा है उतना आचरण में वो अपने आप रिफ्लेक्ट हो रहा है, वो मुझे भी पता चलता है, मेरे जो इमीडिएट साथ में रहते हैं उनको भी पता चलता है, और वहां से भी आ, मतलब फीडबैक आता है। ये जो मैंने शेयरिंग किया उसमें ये अभ्यास वन और टू वाला पार्ट है वो इसके साथ में आ गया। इस समझ के साथ पिछले चार महीने में अगर जीने में कोई परिवर्तन हुआ है तो बस ये जो मैंने घटनाएं शेयर की वही, मतलब ये भाव की स्थिति में जो चेंज आ रहा है वही आ रहा है। और अपनी समझ के लिए कितना टाइम लगा रही हूँ तो ये मॉर्निंग सेशन में अभी कर रही हूँ, पर इसमें अभी मैं थोड़ी इरेगुलर थी पिछले तीन चार महीने से, कुछ थोड़ी सिचुएशन ऐसी थी इसलिए, पर इसको मैं कंटिन्यूअसली ढाई साल से कर रही हूँ। साथ में आ, आ, मैं अभी कॉलेज में भी जाती हूँ और कभी-कभी उसमें भी मुझे शेयर करने का मौका मिलता है, लेक्चर लेने का होता है, तो उसको करती हूँ। अपने फैमिली और दोस्तों या परिवार के साथ में भी कभी-कभी सेशंस अरेंज होते हैं तो वहां पर करती हूँ। और अभी मैं यूएचवी का जो टीचर्स मैनुअल है उसको इंग्लिश से गुजराती में ट्रांसलेट करने का काम कर रही हूँ, तो इतना काम अभी मैं कर रही हूँ। इतना शेयरिंग है भैया मेरा।
जी दी।
जी नमस्ते सभी को। दोनों ही शेयरिंग बहुत अच्छी रही। योगिता दीदी ने जिस तरह का निर्णय लिया है और जिस तरह की वो शेयरिंग करती रही है, उससे दिखता है कि स्वयं में जांचने का और जी कर देखने का बहुत ही निष्ठा और तत्परता से कर रही है। तो बहुत ही अच्छी बात है दीदी। और जिस तरह से जी कर देखते हुए फिर अपने भाव को सजग होना, उसको यहाँ तक देखना कि अखंड समाज का भाव बन पा रहा है कि नहीं, सार्वभौम व्यवस्था के अर्थ में भाव बन पा रहा है कि नहीं, या सिर्फ विचार विचार में ही चल रहा है, अपने आचरण में भी देखना है कि सिर्फ विचार विचार में ही चल रहा है या भाव तक पहुंचा है, ये बहुत ही अच्छी बात है। और आप आ, जिस प्रकार से आपने निर्णय लिए हैं और उसको आप विधिवत पूरा करने में लगी हैं, उससे आपकी गति भी अच्छी बन रही है। थोड़ा सा मुझे बस एक कंस्ट्रेंट आपके साथ दिखता है कि समय की थोड़ी सीमा हो गई, जिसके कारण आप भागीदारी नहीं कर पा रही। जो शिक्षा संस्कार योजना के लिए काम चल रहा है, हायर एजुकेशन हो, प्राइमरी सेकेंडरी एजुकेशन हो, उसके लिए आप थोड़ा देखिए भविष्य में कैसे समय निकाल पाएंगे।
तो और अच्छा रहेगा। तो स्वयं में झांकने और जीकर देखने वाला भाग तो ठीक है, और इसके आगे बढ़कर जो एक मानव लक्ष्य के अर्थ में और भागीदारी करना ख्याल कर, उसके लिए थोड़ा सा अवसर देखेंगे तो और अच्छा रहेगा।
जी भैया।
और जी बहुत ही बढ़िया शेयरिंग दीदी, बहुत ही प्रेरणादायी शेयरिंग की आपने।
हाँ उस हाँ। हाँ भैया, मैं अभी एक और बोलना चाहती थी, ये ऑनलाइन जो वर्कशॉप होता है ना, उसमें अभी मैं कर सकती हूँ, उसमें मैं सेशंस ले सकती हूँ।
अच्छा, बढ़िया बढ़िया बढ़िया। तो हम लोग आपको फिर रख लेते हैं उसमें ग्रुप में, है ना। कुछ आप डेमो सेशन पहले दे लीजिए, संडे को हम लोग डेमो सेशन करते हैं और वीकली मीटिंग में भी डेमो सेशन होते हैं। आप किसी ग्रुप के साथ अभी जुड़ी हुई हैं?
नहीं, ये ट्रांसलेशन वाले एक ही।
गुजरात में है तो सेंट्रल।
हाँ हाँ, गुजरात में तो मैं अपनी आत्मीय के साथ में ही हूँ।
अच्छा, नहीं, जो हम लोग की वीकली मीटिंग्स हुआ करती है रीजन वाइज, उसमें किसी मीटिंग में आ रही है?
हाँ नहीं उसमें, नहीं उसमें मैं कभी नहीं ज्वाइन की हूँ।
अच्छा, तो कोई मीटिंग अगर आप ज्वाइन करें तो अच्छा रहेगा। तो जनरली ये होता है कि लोग वीकली मीटिंग जो रीजन वाइज होते हैं पहले उसमें डेमो सेशन देते हैं, फिर वहां से थोड़ी जरूरत और बढ़ जाती है तो फिर जो संडे मॉर्निंग को डेमो सेशन होते हैं उसमें रखते हैं बात को, और फिर उसके बाद हम लोग वर्कशॉप में रखते हैं। तो एक ये प्रक्रिया है पूरी, उसके थ्रू अगर करेंगे तो बेहतर रहेगा दीदी।
ठीक है भैया, ठीक है।
जी।